बड़ा धमाका लेके आया हूं इस बार मैं आपके लिए। बड़ा धमाका मतलब बोर्ड में पास होने के आपके गारंटेड कॉन्फिडेंट मार्क्स, बोर्ड में किस तरीके से क्या पढ़ना है, कौन से चैप्टर्स में से क्या आएगा, ब्लूप्रिंट क्या कहता है, सब कुछ मैं समझूंगा, सब कुछ मैं इवैल्यूएट करूंगा। आपको सिर्फ मेरे इंस्ट्रक्शंस फॉलो करना है। तो आपका वीडियो, आज का वीडियो आपके लिए बहुत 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 खास है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर organisation of commerce and management के बहुत सारे अच्छे अच्छे टॉपिक को मैंने आपके लिए एलॉबरेट किया है और फाइव मार्क के आंसर्स को सब इस पीडीएफ में मैंने आपके लिए इकट्ठा किया है। आपका काम रहेगा आज सिर्फ मेरे साथ बने रहना। ये पूरा का पूरा पीडीएफ मैं आपको फ्री में देने वाला हूं। ये वीडियो के एंड तक मैं आपको बहुत सारे नए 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 तरीके बताऊंगा कि किस तरीके से आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हो और इतना सारा कंटेंट जो मैंने आपके लिए बनाया है उस कंटेंट का फायदा उठा सकते हैं। तो चलिए सर, welcome back to आपका अपना चैनल shapers education. मैं आपका दोस्त, आपका बड़ा भाई CA mohit taparia, और हम आज जो चैप्टर लेके आए, आज जो कंटेंट लेके आए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का टॉपिक कोई एक स्पेसिफिक चैप्टर को लेके नहीं है, आज का टॉपिक पूरे सब्जेक्ट को लेके है। आज के वीडियो के अंदर हम फाइव मार्क के क्वेश्चंस को कवर करेंगे, किन किन चैप्टर्स में से फाइव मार्क के क्वेश्चंस आने वाले हैं और उसमें से भी कौन से कौन से Important Questions है जो आपको पढ़ने हैं वो मैं आपको आज इस वीडियो में देने वाला हूं। और मजे की बात देखिएगा सर, मैं सिर्फ आपको क्वेश्चंस नहीं देता हूं, मैं क्वेश्चंस के साथ आंसर्स भी देता हूं। एक छोटी सी फुद्दू सी वर्कशीट नहीं है मेरी, मेरी वर्कशीट के अंदर जहां जहां पांच मार्क के क्वेश्चंस आपको आने वाले हैं वो सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिखे हैं और साथ ही में उन क्वेश्चंस के आंसर्स भी मैंने लिखे हैं। पर कैसे मिलेंगे आपको वो, तो उसके लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। भैया मैंने बहुत मेहनत की आपके लिए, आपकी इतनी सी मेहनत है, क्या मेहनत है, अपना प्यार देते रहिए। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आप हमारी चैनल को देख रहे हैं, मतलब हम आपके कहीं ना कहीं काम आ रहे हैं, तो आपका भी फर्ज बनता है हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए, अपने बहुत सारे दोस्तों को यहाँ बुलाइए, सब मिलके पढ़ेंगे, हमें पढ़ाने में थोड़ा और मजा आएगा। आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, प्लस आपके बड़े भाई के इंस्टाग्राम को फॉलो करिए। आपके जो भी डाउट्स होंगे वो मैं आपको पर्सनली भी बहुत बार गाइड करता हूँ और बहुत जल्द मैं आपके लिए इंस्टाग्राम पे लाइव आने वाला हूँ, जिसके अंदर मैं बोर्ड्स वाले सारे बच्चों को मदद करूंगा, बोर्ड के प्रेशर को कैसे हैंडल करना है, लास्ट टाइम रिविजन कैसे करना है, वो सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा लाइव में, एकदम लाइव में। आपके सारे क्वेश्चंस, डाउट्स मैं सब लाइव में लूंगा। तो जरूर से मेरे स्पेसिफिक इंस्टाग्राम पेज को आप फॉलो कर सकते हैं। मेरे स्पेसिफिक इंस्टाग्राम को फॉलो करने के लिए बहुत ही सिंपल सा काम है, इंस्टाग्राम पे जाइए और आपको सिर्फ मेरी आईडी वहां पे लिखनी रहेगी और मेरी आईडी वहां पे रहने वाली है at the rate M O H I T S I R R, Mohit sir. ये मेरी स्पेसिफिक आईडी है, ये मेरी पर्सनल आईडी है। ये आईडी को मैं ही खुद संभालता हूं, इसमें मैं बहुत सारे बच्चों के बहुत सारे सवालों के जवाब देता हूं। तो अगर आपने अभी तक मुझे फॉलो नहीं किया तो आप कर सकते हैं। हम बहुत सारे अच्छा फ्रूटफुल डिस्कशन यहाँ पे करेंगे। तब तक के लिए थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो स्पेसिफिकली फाइव मार्क क्वेश्चंस है, जो स्पेसिफिक इस बार इस वाले सेशन के अंदर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं।
हमने कुछ गिने चुने चैप्टर्स को निकाला है जिन चैप्टर्स में से बोर्ड हर साल फाइव मार्क के क्वेश्चंस पूछता है, जो ब्लूप्रिंट के हिसाब से भी अप्रोप्रिएट है। उन पर्टिकुलर टॉपिक के हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस आपके लिए निकाल के रखे हैं जिसकी आने की प्रोबेबिलिटी बहुत है भैया, बहुत है। तो चलिए, सबसे पहला चैप्टर है जिसमें से फाइव मार्क का क्वेश्चन आता है वो है प्लानिंग। प्लानिंग चैप्टर के अंदर वैसे तो बहुत सारे सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आ सकते हैं, बट ये कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस है जो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन आपको मिलेगा, give the definition of planning and explanation, explain its process. आपको लिखने का तरीका आना चाहिए। सबसे पहले दो तीन लाइन में डेफिनेशन लिखिए कि भैया प्लानिंग क्या होती है। प्लानिंग क्या होती है? प्लानिंग कुछ नहीं होती भैया, प्लानिंग एक ऐसा टास्क है जहां पे हम इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं और उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके हम पहले से अपने बिजनेस गोल्स को रेडी करते हैं। अगर हमारी प्लानिंग प्रॉपर होती है तो हमारे सक्सेस रेट बढ़ जाती है, इसलिए प्लानिंग आपके गोल्स को अचीव करने में आपकी बहुत मदद करता है। साथ ही में हमें बताना है प्लानिंग का प्रोसेस क्या है। प्लीज गाइस ध्यान देना, बहुत सारे बच्चे प्रोसेसेस में ऊपर नीचे कर देते हैं, स्टेप्स ऊपर नीचे कर देते हैं, वो नहीं हो सकता है, वो नहीं अलाउड है। आपको अपने स्टेप्स को लाइन से लिखना पड़ेगा। अब आप कहोगे सर ये लाइन सर तो मुझे याद नहीं होता तो मैं क्या करूं? तो भैया तरीके निकालो लाइन सर याद करने के, तरीके निकालना तो आपको ही पड़ेगा, आपको लाइन से याद करना ही पड़ेगा। अगर आपको याद नहीं हो रहा है थोड़ी सी मेहनत कीजिए, बट कोशिश करिए कि आप इसको लाइन से याद कर सके। जैसे कि हम कभी कभार एक स्टोरी बना बना के याद करते हैं। मैंने एक स्टोरी बना रखी है आपके लिए इस पर्टिकुलर प्रोसेस को याद करने के लिए, बट कोई जरूरी नहीं है आप मेरी स्टोरी को फॉलो करें, आप चाहे तो अपनी स्टोरी भी बना सकते हैं। जैसे कि मेरी स्टोरी है, हमने डी सी पी को बुलाया और उन्हें सारे ऑल्टरनेटिव दिखाए और कहा कि बेस्ट ऑल्टरनेटिव सिलेक्ट करो और फॉर्मुलेशन और इवैल्यूएशन स्टार्ट करो। अब ये एक लाइन में मैंने सारे टॉपिक डाल दिए। मेरी लाइन क्या थी? हमने डी सी पी को बुलाया, तो डी सी पी मतलब डिटर्मिनेशन ऑफ ऑब्जेक्टिव, सी मतलब क्लैरिफिकेशन ऑफ प्रीमाइसेस, सी मतलब collection of analysis of information and P मतलब प्रिपरेशन ऑफ ऑल्टरनेटिव प्लान। तो हमने डी सी पी को बुलाया और उनसे सारे ऑल्टरनेटिव इवैल्यूएट करवाए, उन्हें हमने सारे ऑल्टरनेटिव दिखाए। तो हमारा नेक्स्ट हो गया, उन्हें हमने सारे ऑल्टरनेटिव दिखाए और उसके बाद में हमने उनसे कहा कि आप बेस्ट ऑल्टरनेटिव सिलेक्ट करो। तो भैया आपका काम है बेस्ट ऑल्टरनेटिव सिलेक्ट करना। अगला पॉइंट आ गया जिससे फॉर्मुलेशन और इवैल्यूएशन ऑफ प्लान इजी हो जाए। तो नेक्स्ट टॉपिक में आ जाएगा formulation and evaluation of plan हमारे लिए इजी हो जाएगा। This is basic line. एक कोई भी डायलॉग, एक कोई भी लाइन, एक कोई भी स्टेटमेंट आप फॉर्म कर सकते हो जिससे आपको ये सारे के सारे टॉपिक याद हो जाए, हेडिंग्स याद हो जाए। और अगर आपको याद करने का दूसरा कोई तरीका नहीं समझ में आता है तो सर थोड़ा सा लॉजिकली भी याद कर सकते हो कि एक बिजनेस किस तरीके से स्टार्ट करेगा। बिजनेस सबसे पहले अपने ऑब्जेक्टिव्स को डिटरमाइन करेगा कि भैया करना क्या है।
जब ऑब्जेक्टिव्स डिटरमाइन हो जाएंगे वो अपनी प्लानिंग प्रीमाइसेस को फिक्स करता है। देखो, हम कहीं पे भी किसी भी लेवल पे प्लान नहीं कर सकते, हमें खुद की एक औकात रेखा बनानी पड़ती है। हम प्लानिंग प्रीमाइसेस को फिक्स करेंगे, उसके बाद में क्या होगा, अब उस प्लानिंग प्रीमाइसेस के हिसाब से आप डेटा को कलेक्ट करोगे, उन्हें एनालाइज करोगे और बहुत सारे ऑल्टरनेटिव प्लान्स भी बनाओगे कि प्लान है हम ये करेंगे, अगर ये नहीं हुआ तो भैया प्लान बी पे जाएंगे, अगर ये नहीं हुआ तो हम प्लान सी पे जाएंगे। तो हम सारे ऑल्टरनेटिव प्लान्स भी रेडी करते हैं। ये होने के बाद में हमारा काम है भी इन ऑल्टरनेटिव को इवेल्युएट करना कि इनमें से कौन सा ऑल्टरनेटिव हमारे लिए बेस्ट है, इवेल्युएट करो, फिर बेस्ट ऑल्टरनेटिव को सिलेक्ट करो। अब उस बेस्ट ऑल्टरनेटिव को अप्लाई करने के लिए आपको बहुत सारे छोटे मोटे सब्सिडरी प्लान्स बनाने पड़ते हैं कि चलो हमने सोच लिया हम प्लान ए करेंगे, अब इस प्लान ए को अचीव करने के लिए हमें छोटे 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 प्लान्स बनाने पड़ते हैं जिन्हें कहा जाता है सब्सिडरी प्लान्स। वो बनाएंगे और लास्ट में उन प्लान्स को इवेल्युएट करेंगे कि हम कितने अच्छे तक कितने अच्छे से उस प्लान को हम अचीव कर पाए हैं। तो आप चाहो तो इसे लॉजिकली भी समझ सकते हो और आप चाहो तो एक फॉर्मूला, एक स्टेटमेंट, एक डायलॉग के तौर पे इसे याद भी कर सकते हो। तो ये आपका हो गया पहला आंसर। दूसरा ही आंसर बहुत बार पूछा गया है बच्चा लोग, discussion discuss types of plan, बहुत बार बहुत बार, कभी वन मार्क में पूछा है, कभी टू मार्क में पूछा है, कभी डिफरेंसेस में पूछा है, कभी एम सी क्यूज में पूछा है। तो प्लीज इसको बहुत सीरियसली लेना। आपको टाइप्स ऑफ प्लान बताने हैं जिसके अंदर बेसिकली होता है पहला स्टैंडिंग प्लान जो सदाबहार है, जो बार बार रिपीटेटिव प्रॉब्लम्स के लिए बनाया जाता है कि जब भी ये प्रॉब्लम होगी आपको ये काम करना है, जिसके लिए कोई ज्यादा सोच समझ की जरूरत नहीं है। जैसे कि मैंने मेरे स्टाफ को इंस्ट्रक्शंस दे रखे, क्या इंस्ट्रक्शंस दे रखे कि भैया जब कभी भी ये स्पेसिफिक तकलीफ आएगी आपको मुझे कॉल करना है, खत्म बात, स्टैंडिंग प्लान। या कभी ये स्पेसिफिक प्रॉब्लम आएगी आपको इस डिपार्टमेंट में कॉल करके कंप्लेन करनी है, स्टैंडर्ड प्लान। तो these are basically standard plan जिसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जबकि सेकंड होता है strategic plan. Strategic plan basically वो होता है जो हर नई प्रॉब्लम के लिए हर नई तरीके से बनाया जाता है। इसमें एक्सपर्ट्स लगते हैं, इसमें समझदार पढ़े लिखे लोग लगते हैं, तो उसे कहा जाता है स्ट्रेटेजिक प्लान। तो ये हो गए आपके बेसिक दो प्लान। उसके बाद में बहुत सारे छोटे मोटे और भी प्लान्स होते हैं, जैसे कि टेक्निकल टेक्निकल प्लान, ये बहुत ही शॉर्ट टर्म चीजों के लिए होता है, ये ऑर्गेनाइजेशन को शॉर्ट टर्म प्लान्स अचीव करने में मदद करता है। ऑपरेशनल प्लान जो हर एक स्पेसिफिक ऑपरेशन के लिए होता है, हर एक स्पेसिफिक ऑपरेशन के लिए आप अलग अलग ऑपरेशन प्लान्स भी बना सकते हो। फिर होता है सिंगल यूज प्लान। ये सिंगल यूज प्लान कभी कभार यूज किया जाता है, ये एक ही बार यूज किया जाता है क्योंकि ये प्रॉब्लम हर बार रिपीट नहीं होती, ये प्रॉब्लम सालों में एक बार आती है। आप कह सकते हो कोरोना, यस, कोरोना में जो हमने काम किया था, जो हमने प्लानिंग फॉलो की थी, वो प्लानिंग वापस कहीं काम नहीं आती, क्योंकि ऐसी प्रॉब्लम्स कभी कभार सालों में, कितने सालों में एक बार अकर होती है। तो उस टाइम जो प्लान यूज किए जाते हैं स्पेसिफिकली उस पर्पस के लिए, उसे कहा जाता है single use plan. Contingencies plan जो फ्यूचर में होने वाले लॉसेस और फ्यूचर के अंदर के फ्यूचर में आने वाली प्रॉब्लम्स को संभालने के लिए या उसको कम करने के लिए या उसके रिस्क को डिक्रीज करने के लिए जो प्लान्स को यूज करते हैं उसे कहा जाता है कंटिजेंसी प्लान। ये प्लान्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में वन मार्क टू मार्क में भी पूछ सकते हैं और पेपर अगर थोड़ा सा टफ निकला तो ये आपको पांच मार्क में भी पूछ सकते हैं, तो अच्छे से पढ़ लेना। Next is Explain the characteristics of planning. Planning के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये सबसे फुद्दू क्वेश्चन है यार, तो भी बहुत बार पूछते हैं आपके एग्जाम में, तो ये तो रट्टा जाना चाहिए, एकदम खा जाना है इसको। प्लानिंग के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? प्लानिंग यूनिवर्सल है, मतलब अत्र तत्र सर्वत्र है। प्लानिंग is everywhere, universal है। प्लानिंग हमारे पूरे मैनेजमेंट के फंक्शन का सबसे बेसिक, सबसे प्राइमरी फंक्शन रहता है। प्लानिंग हमारे मेंटल प्रोसेस से किया जाता है और ये कंटिन्यूअस एक्टिविटी होती है, इसके लिए मेंटल प्रोसेस बहुत यूज करना पड़ता है। प्लानिंग बहुत फ्लेक्सिबल होता है, ऐसा जरूरी नहीं है, बट हमें कोशिश करना चाहिए कि हमारा प्लान फ्लेक्सिबल हो। फ्लेक्सिबल हो मतलब समय के साथ साथ उस प्लान को हम चेंज कर सके। अगर वैसा प्लान रहा तो प्लानिंग का बेनिफिट होता है, वरना प्लानिंग कभी कभार रिजिड भी हो जाती है। नेक्स्ट is planning precise होना चाहिए, हवा में नहीं होना चाहिए। प्लानिंग फ्यूचर को ध्यान में रख के किया जाना चाहिए। प्लानिंग के अंदर सारे ऑल्टरनेटिव्स ऑलरेडी मेंशन्ड होने चाहिए और प्लानिंग हमेशा फ्यूचर के कंसर्न के लिए बनाया जाता है। और ये मत भूलिएगा कि प्लानिंग एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, एक बार प्लान करके छोड़ा जा सकता नहीं है। एक बार किया फिर से करो, वापस से अचीव हो और करो, अचीव नहीं हुआ तो भी करो। तो प्लानिंग एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है और प्लानिंग से हमारे ऑब्जेक्टिव को हम इजीली अचीव कर सकते हैं, इसलिए प्लानिंग ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड होता है। ये बहुत इजी है बट बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक्सप्लेन the elements और कंपोनेंट्स ऑफ प्लानिंग। ऐसे कौन से कौन से एलिमेंट्स और कंपोनेंट्स है प्लानिंग के, वो आपको बताने हैं। ये सारे आंसर्स मैं आपको दूंगा, डरना मत। मैंने कहा था ये पूरा पीडीएफ आपको फ्री में मिलेगा और कैसे मिलेगा कुछ नहीं होगा, आपको सब कुछ हमारे यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको एक छोटा सा मतलब मैं कोई गूगल ड्राइव जैसा कुछ डाल दूंगा जिसके अंदर मैं आपको ये पूरा का पूरा कंटेंट फ्री में देने वाला हूं। बिल्कुल टेंशन मत लेना, जो मैं यहाँ आपको दिखा रहा हूं ये सेम टू सेम पीडीएफ मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। शायद पच्चीस तीस पेज का ये पीडीएफ है, इसको पढ़ के आप अपने एग्जाम के पांच मार्क वाले क्वेश्चंस को hundred percent hundred percent complete समझ सकते हो कि इतना पढ़ लिया तुम्हारे एग्जाम में पांच मार्क का एक भी सवाल तुम्हारा गलत नहीं होगा, ये वादा है भैया। चलिए इसके बाद में आता है प्लानिंग के कंपोनेंट्स क्या होते हैं। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वैसे सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए प्लीज हर क्वेश्चन को सीरियसली पढ़िएगा। सो सेकेंड क्वेश्चन कहता है explain elements and components of planning, जिसके अंदर आते हैं प्लानिंग के बेसिक ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, पहले हमें वो निकालना पड़ता है। प्लानिंग के लिए हमें कुछ स्पेसिफिक स्ट्रेटेजीज डिसाइड करनी पड़ती है। स्ट्रेटेजीज बेसिकली वो होती है जो बहुत ही शॉर्ट टर्म होती है, स्ट्रेटेजीज बेसिकली बहुत ही प्रिसाइज होती है, स्ट्रेटेजीज बेसिकली एकदम टारगेट ओरिएंटेड होती है, यहां वहां की बिल्कुल बात नहीं होती है। इसलिए बेसिकली स्ट्रेटेजी वर्ड मिलिट्री वाले यूज करते हैं वॉर के दौरान कि हमारी क्या स्ट्रेटेजी है, क्योंकि वो बहुत ही टारगेट ओरिएंटेड होती है। नेक्स्ट is आपको प्लानिंग के अंदर पॉलिसीज बनाना पड़ता है, आपको प्रोसीजर्स बनाना पड़ता है। पॉलिसीज बेसिकली कुछ छोटे मोटे रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं जो हमारे ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने में हमें मदद करते हैं। हमें कुछ प्रोसीजर डिफाइन करना पड़ता है जो एक स्टेप्स होते हैं, बेसिकली स्टेजेस होते हैं, स्टेप्स होते हैं जिससे हम लोग हमारे प्लान को सक्सेसफुल कर सकते हैं। फिर हमें कुछ रूल्स बनाने पड़ते हैं। रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिना रूल के कभी भी प्लान पूरा नहीं हो सकता है हो सकता है अगर रूल ना हो तो हम डेविएट हो जाए, हम भटक जाए, इसलिए रूल होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं बजट और प्रोग्राम। बजट होना बहुत जरूरी है, बिना बजट के हवा में चला जाता है प्लान। तो एक स्पेसिफिक बजट और एक इन सब चीजों के बहुत सारे प्रोसीजर्स को मिला के एक प्रोग्राम क्रिएट हो जाता है, जिस प्रोग्राम को फॉलो करते हैं तो हमारा प्लान अचीव जल्दी हो सकता है। सो, ये हो गए आपके सेकेंड। वैसे प्लानिंग के लिमिटेशन से ये बहुत ईजी है, आप लोग पढ़ लोगे। प्लानिंग भैया कितनी भी अच्छी कर लो, कोई कोई हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं कि आपका बिजनेस सक्सेसफुल होगा ही होगा, क्योंकि भैया कल किसने देखा है, फ्यूचर अनसर्टेन है, तुम्हें भी नहीं पता कि कल तुम कहाँ हो, मुझे भी नहीं पता मैं कल कहाँ हूँ। तो इसलिए प्लानिंग के लिमिटेशन है, फ्यूचर अनसर्टेन है, प्लानिंग कभी कभार बहुत एक्सपेंसिव होता है, प्लानिंग में कभी कभार बहुत समय देना पड़ता है, कभी कभार प्लानिंग लगता है इररिलेवेंट है, छोड़ना क्या इतना सोचना, चलना घूमने चलना, निकाल गाड़ी घूम के आते हैं, तो हमको लगता है क्या इतना माथा लगाना, तो कभी कभार प्लानिंग इररिलेवेंट भी हो सकता है। साथ ही में जो मैंने कहा था, अगर आपने अपने प्लानिंग को फ्लेक्सिबल तौर पे नहीं बनाया तो it may be possible कि प्लानिंग रिजिड हो जाएगा, मतलब प्लानिंग एक तरीके से आपको फ्लेक्सिबल होने से रोकेगा। सो ये भी हो सकता है कि प्लानिंग कभी कभार आपको ज्यादा रिजिड कर देता है। प्लानिंग बहुत बार हमारे अनसर्टेन एक्सटर्नल फैक्टर्स को पकड़ नहीं पाता है। प्लानिंग बहुत बार हमें इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन से भी कभी कभार प्लानिंग करनी पड़ती है, और कई बार ऐसा होता है कि प्लानिंग के कारण एम्प्लॉय अपनी क्रिएटिविटी खत्म कर चुके होते हैं, क्योंकि उन्हें कहा दिया जाता है कि भैया ये प्लान है, इसको फॉलो करो। अब बेचारा एम्प्लॉय चुपचाप उसको फॉलो करने में लगा है, तो वो फॉलो करता रहता है, मतलब वो अपना दिमाग साइड में रख चुका है, वो खाली इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहा है। तो प्लानिंग कभी कभार एम्प्लॉय की क्रिएटिविटी को खत्म कर देते हैं। और प्लानिंग के अंदर अगर आपने कोई मेथड्स गलत ले लिए, कोई नया तरीका अपनाने के चक्कर में कुछ गलत तरीके अपना लिए, तो प्लानिंग रायता फैला भी सकता है। तो ये हो गए प्लानिंग चैप्टर के Important Questions. इसके बाद में चैप्टर नंबर फाइव स्टाफिंग के Important Questions हम कर सकते हैं। स्टाफिंग हमारे क्या काम आने वाला है वो भी हम देख सकते हैं। Again staffing is very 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 important chapter. बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस है, बहुत इजी इजी क्वेश्चंस है। जैसे कि सबसे पहला स्टाफिंग के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, तो ये तो टिकाई देने का, it's a very important function of management, कौन सा नहीं है, सब फंक्शन इंपॉर्टेंट है। सेकेंड पेरिनियल है, स्टाफिंग की प्रोसेस हर बार चलती रहती है क्योंकि एम्प्लॉय आता है जाता है, हमें हर बार एम्प्लॉय की जरूरत पड़ती है। बच्चा लोग, मैं हमेशा से कहूंगा ये आना जाना रोकना जरूरी होता है। एम्प्लॉय जितना लॉन्ग टर्म रहता है बिजनेस उतना सक्सेसफुल होता है, बट कहीं ना कहीं प्लानिंग प्रोसेस पेरिनियल है, हर बार है, सदा बाहर है। वैसे ही प्लानिंग का ये सॉरी स्टाफिंग प्रोसेस इंसानों के लिए है, ह्यूमन रिलेटेड है, इसलिए वहां पे आपको दिमाग के साथ साथ दिल का भी उपयोग करना पड़ता है। You have to be emotional while doing staffing process because Is because it is with human relations. हम लोग ह्यूमन के साथ ही एक पर्टिकुलर प्रोसेस कर रहे होते हैं। स्टाफिंग वैसे तो बहुत डायनामिक प्रोसेस है, आप कई बार स्टाफ को आ, लेने के लिए बहुत अलग अलग तरीके अपना सकते हो। आप पेपर में ऐड देते हो, आप इंटरव्यूज लेते हो, ये फॉर्मल तरीके हो गए। कभी कभार आप किसी पर्टिकुलर सोशल मीडिया के माध्यम से या किसी कोई किसी की कोई रील वायरल हो गई है उसके माध्यम से भी आप उनको अपनी कंपनी में एम्प्लॉय कर सकते हो at proper designation, right. So there are different amount of methods. तो आप बहुत डायनामिक तरीके से भी स्टाफिंग कर सकते हो। स्टाफिंग मैनेजमेंट के रिलेटेड है, स्टाफिंग के स्कोप बहुत ही वाइड है और साथ ही में स्टाफिंग एक इन्वेस्टमेंट है, उसको एक्सपेंडिचर मानना चाहिए, एक्सपेंस नहीं मानना चाहिए। It's a capital expenditure, क्योंकि जिस आदमी को आप आज ला रहे हो वो सालों साल तक आपकी कंपनी की सेवा करेगा, सालों साल तक आपको ह्यूज प्रॉफिट कमा के देगा। स्टाफिंग के इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट है, स्टाफिंग हमारे लिए एक ड्राइविंग फोर्स होता है, स्टाफिंग एक डायनामिक एक्टिविटी है, साथ ही में स्टाफिंग एक इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट है। बेसिक है, मन से लिख सकते हो। जिस तरीके से प्लानिंग दिमाग है, स्टाफिंग हमारे हाथ पैर है, they are our limbs. Basically staffing अच्छा हो तो जॉब सेटिस्फेक्शन अच्छा होता है, कंपनी में रिलेशंस अच्छे होते हैं, कंपनी की प्रेस्टीज बढ़ती है, साथ ही में स्टाफिंग एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है। फुद्दू सा आंसर है बट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट is recruitment. क्या होता है भैया? रिक्रूटमेंट बेसिकली तीन तरीके से किया जा सकता है। वैसे वैसे तो दो ही होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। आजकल मैंने कहा था इंटरनल एक्सटर्नल के सिवा सोशल मीडिया भी आ जाता है, जहां पे हम इन्फ्लुएंस के थ्रू रिक्रूटमेंट कर लेते हैं, बट ये किताबों में नहीं है, जाने दो इसको। अब इंटरनल सोर्सेज में रिक्रूटमेंट कैसे किया जा सकता है, तो छह तरीके होते हैं। पहला, आप अपने किसी नीचे वाले एम्प्लॉय को ऊपर लेके आ जाओ, प्रमोशन। दूसरा, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में लेके आ जाओ, ट्रांसफर। तीसरा, एम्प्लॉय के किसी चाचा मामा के लड़के को ले लो, बराबर है। चौथा, जो एम्प्लॉय पहले जा चुके थे उनको वापस से बुला लो। पांचवा, हम प्रमोशन और ट्रांसफर मतलब फर्स्ट और सेकंड को मर्ज कर देंगे, ट्रांसफर भी करवा देंगे, प्रमोशन भी कर देंगे। एंड छठा, पिछली बार जो जो एम्प्लॉयज वेटिंग में रह गए थे अब की बार उनको कंफर्म कर देंगे। तो ये हो गए इंटरनल सोर्सेस। एक्सटर्नल सोर्सेस क्या हो सकते हैं? अभी इंटरनल सोर्सेस को इन लोगों ने डिटेल में समझाया है, आप लोग को समझ में आता होगा, आप आराम से इसको लर्न कर सकते हैं। एक्सटर्नल सोर्सेस के अंदर होता है, हम मार्केट में एडवर्टाइजमेंट देके एम्प्लॉयज को बुला सकते हैं। एड देने के कई सारे तरीके होते हैं, you can do any method, right. Next होता है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस के थ्रू। बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस होती है, जिनको हम कॉल करते हैं कि भैया मेरे को यही स्टाफ चाहिए है तेरे पास अवेलेबल तो भिजवा दे, तो वो आपको बेसिकली स्टाफ भिजवा देते हैं। तो they are basically termed as employment exchanges. कभी कभार हम इंस्टीट्यूट्स में जाते हैं, जैसे कि जब मैं सी ए बना था, सी ए इंस्टीट्यूट में कैंपस इंटरव्यू होता है। हमारे कैंपस में बहुत सारी कंपनीज आती है जो नए नए सी ए के जॉब ऑफर करती है। तो it is basically through educational institute, through trade union. हम वर्कर को कोई बोल देते हैं भैया ट्रेड यूनियन वाले यूनियन को फोन कर दिया कि भैया हमें पचास लेबर चाहिए, हमें बीस लेबर चाहिए, वो भिजवा देते हैं आपको। एंड थ्रू कॉन्ट्रैक्टर्स, ये बड़े बड़े जगह होता है, बेसिकली कंस्ट्रक्शन में होता है कि एक कॉन्ट्रैक्टर होता है, उसको हम बोलते हैं भैया हमें बिल्डिंग बनाने के लिए इतने लेबर चाहिए, वो आपको लेबर पहुंचा देता है। एंड रिक्रूटमेंट एट गेट, कभी कभार हम दरवाजे पे बोर्ड मार देते हैं कि भैया स्टाफ रिक्वायर्ड या पार्ट टाइम स्टाफ रिक्वायर्ड या वेटर रिक्वायर्ड या मैनेजर रिक्वायर्ड, और automatically we get interviews. So these are some of the external methods. इसके साथ साथ में बहुत सारे मॉडर्न मेथड को भी आप अपना सकते हो, जैसे कि आज की तारीख में बहुत सारे पोर्टल्स आ गए हैं, Naukri dot com, job dot com and many many Indeed dot com, there are many other portals, right. शायद कितने तो आपको और मुझे भी नहीं पता होंगे, इतने सारे पोर्टल के थ्रू भी हम लोग आराम से स्टाफिंग की रिक्वायरमेंट पूरी कर सकते हैं। अभी आ गया सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होना चाहिए उसके ऊपर। तो सिलेक्शन प्रोसेस कैसे करना है, मैंने कहा था जब तक हो सके, जब तक क्या हंड्रेड परसेंट कोशिश यही करो कि आप प्रोसेस को ऊपर नीचे ना करो, ये प्रोसेस लाइन सर होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए कि पहले सबसे पहले भैया उसको welcome करिए, हेलो हाय नमस्ते कैसे हो सर। फिर आप कोशिश करिए उसके एप्लीकेशन को आप रिव्यू करिए, ठीक है, उससे रिसीव करिए, रिव्यू करिए। फिर उसके कुछ नेसेसरी टेस्ट लेके देखिए, इसमें बहुत सारे टेस्ट आते हैं, I Q test, A T test and there are many other aptitude test and many other test, depending आपको क्या पर्टिकुलर जगह के लिए आदमी चाहिए। साइकोलॉजिकल टेस्ट ले सकते हैं, ट्रेड टेस्ट ले सकते हैं, कभी कभार मेडिकल टेस्ट होता है अगर आप आर्मी के लिए रिक्रूटमेंट कर रहे हैं, आई टेस्टिंग वगैरह की जाती है अगर आप पायलट और उन सब के लिए रिक्रूटमेंट कर रहे हैं। तो there are many other test to be conducted, it depends on the post जिसके लिए आप हायरिंग कर रहे हैं। तो टेस्ट लिया, फिर आप एक पर्सनल इंटरव्यू लेके देखिए, उससे बात करके देखिए, फिर उसके रेफरेंसेस लीजिए भैया, बिना रेफरेंस के हायर मत कीजिएगा, पता नहीं चले कौन कहाँ क्या गफले करके आता है भैया। तो रेफरेंसेस को हंड्रेड परसेंट चेक कीजिएगा, एक बार के लिए उसको सिलेक्ट कर लीजिए। फिर अगर फिजिकल मेडिकल एग्जामिनेशन की जरूरत है, ये हर पोस्ट पे जरूरत नहीं होती है, जहां है वहां करवाइए, जहां जरूरत नहीं है ये स्टेप को आप स्किप कर सकते हो। एंड लास्ट सब परफेक्ट रहा तो एम्प्लॉय को बोलिए भैया पकड़िए अपॉइंटमेंट लेटर, लाइए मिठाई का डब्बा, कल से काम पे आ जाइए। So these are process very important. इसके बाद में आता है, हाँ ट्रेनिंग वगैरह देना हो तो दे सकते हैं। इसके बाद में explain the meaning and importance of training. Training क्यों जरूरी होती है सबको पता है भैया, ट्रेनिंग बहुत जरूरी होती है। ट्रेनिंग आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, ट्रेनिंग आपको सेफ्टी प्रोवाइड करती है। ट्रेंड एम्प्लॉय के साथ में हादसे होने के चांसेस कम है as compare to untrained employee, but again careless अगर एम्प्लॉय हो तो भले ट्रेंड होगा तो भी हादसे हो सकते हैं। फिर ट्रेनिंग के कारण जॉब सेटिस्फेक्शन बढ़ता है, ट्रेनिंग के कारण लेबर टर्नओवर रेशियो कम होता है, ट्रेनिंग आपका प्रॉफिट बढ़ाती है क्योंकि एम्प्लॉय नुकसान कम करता है, ट्रेनिंग आपकी एक्सपेंसेस को कम करती है, ट्रेनिंग ग्रोथ और डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉय पे ध्यान देती है, इसलिए ट्रेनिंग बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती है। छोटे मोटे और बेनिफिट्स आते हैं, कंप्लेन्स नहीं आती है, एम्प्लॉय कोऑपरेट करता है, एम्प्लॉय थोड़ा सा अच्छा फील करता है, बिजनेस का ग्रोथ प्रोस्पेक्ट बढ़ता है, मेनी अदर बहुत कुछ लिख सकते हो आप। चलिए इसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर पे आते हैं। ऐसे कुछ और है जो आप लोग खुद पढ़ लेंगे, मैं आपको ये पीडीएफ पूरी की पूरी आपके साथ शेयर करूंगा।
तो अगला चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर सिक्स, कम्युनिकेशन। ये चैप्टर बहुत सिंपल है और बहुत इजी है, और ये आंसर इनका फेवरेट क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? सिंपल सा क्वेश्चन है, फॉर्मल और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का डिफरेंस। पर तो भी ये क्वेश्चन एग्जाम में कभी तीन मार्क में पूछा है, कभी दो मार्क में पूछा, कभी पांच मार्क में पूछा है, बट पूछा जरूर है। आपका काम रहेगा आप इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ लो। क्या होता है भैया, बहुत सिंपल है, formal communication, informal communication. Formal communication मतलब वो कम्युनिकेशन जहां पे हमें एक स्पेसिफिक तरीके से सामने वाले से बात करनी पड़ती है, मतलब जहां कंपनी बहुत बड़ी होती है वहां पे कम्युनिकेशन नॉर्मली फॉर्मल तरीके से किया जाता है। फॉर्मल तरीके से यानी या तो मेल के थ्रू किया जाएगा या लेटर के थ्रू किया जाएगा। भैया छुट्टी लेनी होगी तो भी आप लोग को एक चिट्ठी लिखनी पड़ेगी या मेल छोड़ना पड़ेगा। जबकि इनफॉर्मल कम्युनिकेशन छोटे एंटरप्राइजेस के लिए होता है, जहां पे रिलेशंस पे काम चल रहा है, जहां पे एम्प्लॉइज बहुत कम है, तो आप इजीली अपने बॉस को फोन कर सकते हो। तो फॉर्मल इनफॉर्मल कम्युनिकेशन समझ में आ गया, डिफरेंस मन से लिख दो यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट the point is समझ में आना चाहिए कि फॉर्मल इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कहाँ कहाँ होता है। खुद इमेजिन करो, अगर आप स्कूल में जा रहे हो, it's a formal institute, right, तो वहां पे अगर आपको छुट्टी लेनी होती है तो आपको एक लीव एप्लीकेशन देना पड़ता है। बट कोचिंग में क्या होता है, आप सीधा सर को मैसेज करोगे, सर मैं आज ट्यूशन नहीं आऊंगा, जो उखाड़ना उखाड़ लो, बराबर है। So basically this is informal communication. So exam के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। इसके बाद में आता है explain the importance of direction. Direction क्या काम आएगा वो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन रहेगा जहां पे आप ये देखेंगे कि डायरेक्शन के और क्या क्या यूजेस रहते हैं, डायरेक्शन के और क्या क्या इंपॉर्टेंस रहते हैं। जैसे कि अगर एक प्रॉपर डायरेक्शन मिलेगा तो आपके लिए एफिशिएंसी इंप्रूव होगी, अगर एक प्रॉपर डायरेक्शन मिलेगा तो बेसिकली आप उसका इजीली असेसमेंट कर सकते हो। एक प्रॉपर डायरेक्शन आपके लिए एक अच्छा मोटिवेशन रहता है, एम्प्लॉय के लिए एक अच्छा मोटिवेशन रहता है। साथ ही में प्रॉपर डायरेक्शन रहेगा तो आपका प्लानिंग इफेक्टिवली इंप्लीमेंट हो पाता है। एक अच्छा डायरेक्शन ऑर्गेनाइजेशन को बेटर बनाता है, एक अच्छा डायरेक्शन अपने सारे कंट्रोल्स अपने हाथ में रखता है, कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन को इंप्रूव करता है, और साथ ही में सबसे इंपॉर्टेंट एनवायरमेंट एंथुसियाज्म वाला बनाए रखता है, अपने फर्म के अंदर एंथुसियाज्म मेंटेन रखता है। सो, इसलिए डायरेक्शन के इंपॉर्टेंस आपके सामने है। सिंपल नेक्स्ट क्वेश्चन, डायरेक्टिंग के बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। अगेन सिंपल है, आप लोग आराम से पढ़ सकते हैं, ये पूरी की पूरी पीडीएफ मैं आपके लिए अवेलेबल करवाऊंगा ही करवाऊंगा। सो, ये बेसिक डायरेक्शन के कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए हैं, ये आपको खुद को करना सिंपल है, आप कर लोगे, मुझे भरोसा है आप पे, right. So these are basic directions. अब इसके बाद वाले कुछ पर्टिकुलर टॉपिक रहेंगे जो मैं आपके साथ अगले वीडियो में शेयर करने वाला हूं, और मैं वादा करता हूं कि ये पूरा का पूरा टॉपिक मैं आपको फ्री में अवेलेबल करवाऊंगा। ये सारा कंटेंट आपके लिए फ्री में अवेलेबल रहेगा, बस अपना प्यार बनाए रखिए। चलिए मिलते हैं इसके अगले वीडियो में जहां पे हम इस पीडीएफ को कंटिन्यू करेंगे। जय श्री राम।